नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Searchadda24 में। दोस्तों, Ministry Of Railways द्वारा एक इंपॉर्टेंट लेटर जारी हुआ है। काफ़ी इंपॉर्टेंट लेटर है, ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इस लेटर में काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें बताई गई हैं। इस लेटर से काफ़ी लोग खुश होंगे और काफ़ी लोग नाराज़ होने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेटर है। इस लेटर को मैं टेलीग्राम वाले ग्रुप में डाल दूंगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा और लेटर को एक बार देखिएगा कि लेटर में क्या-क्या दिया गया है। यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, फुल डिटेल में बात करेंगे कि लेटर में आखिर क्या दिया गया है, क्या-क्या इंपॉर्टेंट बातें बताई गई हैं और ऐसा क्या चीज़ दिया गया है जिससे काफ़ी लोग नाराज़ होने वाले हैं और काफ़ी लोग खुश होने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करूँ दोस्तों, जो लेटर जो है आपका 7/12 को ये लेटर जारी हुआ था और Ministry Of Railways द्वारा ही जारी किया गया था। यहाँ पर लेटर को भेजा गया था the general manager को और ऑल जोनल रेलवेज़ को। यहाँ पे दोस्तों बात की गई है the filling up for additional and replacement vacancies by the zonal railways. यहाँ पे दोस्तों बात की गई है वैकेंसी को फिलअप करने के लिए, ठीक है। और जो वेटिंग लिस्ट जो है ना बच्चों की, यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन नंबर दिया गया है सी एन ज़ीरो वन दो हज़ार अठारह। ये जो वैकेंसी थी, ठीक है, टेक्नीशियन की वैकेंसी थी और ए एल पी की वैकेंसी थी। उसके बाद जे ई की जो वैकेंसी थी और उसके बाद पैरामेडिकल स्टाफ की जो वैकेंसी थी, ये आप नोटिफिकेशन नंबर देख लीजिएगा। इनका जो वेटिंग लिस्ट था ना दोस्तों, इन वेटिंग लिस्ट को क्लियर करने की बात की गई है इस लेटर के अंदर। और बताया गया है कि जितना हो सके जल्दी इन बच्चों का वेटिंग क्लियर किया जाए और जितना जल्दी हो सके रिप्लेसमेंट पैनल लाने की बात की गई है, ठीक है। तो ये तो बात होगी दोस्तों नोटिफिकेशन नंबर 18 की, टेक्नीशियन यानी जेई की 18 में वैकेंसी आई थी और 19 में आई थी पैरामेडिकल स्टाफ की, इनकी बात हो गई। तो यहाँ पर बात यही हो रही है दोस्तों कि फिलिंग करनी, filling up additional and replacement vacancy. तो जितने भी बच्चे वेटिंग लिस्ट में है ना इन नोटिफिकेशन के अंदर, जिसकी मैंने बात की अभी, इन सभी का वेटिंग लिस्ट क्लियर करने के लिए ही बोला गया है इस लेटर के अंदर। इंपॉर्टेंट बात यह है। तो काफ़ी लोग खुश होंगे जिनका भी वेटिंग लिस्ट में नाम है, वो काफ़ी खुश होंगे कि अब हमारा नंबर आने वाला है और हमारा अब वेटिंग क्लियर होगा। आगे देखते हैं दोस्तों लेटर में क्या दिया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों तो बोला गया है ऑल जोनल रेलवेज़ को कि अपनी वैकेंसी को एक बार रिव्यू कीजिए, ठीक है। आप अपनी वैकेंसी देखिए, आपके पास कितनी वैकेंसी बची हुई है, कितनी खाली है आपके पास, ठीक है। ये सब आपको चेक करना है और रिपोर्ट सबमिट करनी है 31/12 तक, ठीक है। 31/12 तक बोला गया है आपके पास टेक्नीशियन, पैरामेडिकल और जेई वाली जो वैकेंसी थी पहले, उन सभी का रिव्यू करने के लिए बोला गया है कि रिव्यू करना है, ठीक है। कब तक? 31/12 तक। उसके बाद आके क्या बोला गया है दोस्तों कि जिनकी वेटिंग लिस्ट है उनकी वेटिंग लिस्ट क्लियर करनी है आपको, सारी वेटिंग क्लियर कीजिए। टेक्नीशियन, एएलपी, जेई की, पैरामेडिकल स्टाफ की जितनी भी आपकी वैकेंसी बची हुई है रिव्यू कीजिए पहले। रिव्यू करने के बाद जो भी वेटिंग लिस्ट में है बच्चे, उन सब वेटिंग लिस्ट को क्लियर कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों पहले पैराग्राफ में तो यही बोला गया है। आगे बात करते हैं दोस्तों क्या दिया गया है। सेकंड में अगर आप देखेंगे तो दिया गया है the matter of filling up additional vacancy in the above category occurring after 31/12। 31/12 तक तो इन्होंने बोला है कि वेटिंग क्लियर करनी है। उसके बाद देखिए क्या बोला गया, 31/12/2022 टिल 36/2023, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग देखिए, पहले बोला गया था 31/12 तक, ठीक है, अब उसे चेंज कर दिया गया, अब 30/6/2023 तक कर दिया गया है, ठीक है। तो इसका मतलब आप लोग समझ रहे हो दोस्तों कि जो नई वैकेंसी आने का संभावना था ना, जिसे हम लोग बोल रहे थे कि एएलपी की वैकेंसी आने वाली है और टेक्नीशियन की वैकेंसी आएगी, बट अब दोस्तों आने की संभावना ना के बराबर है। अब आपकी वैकेंसी देखने को मिल सकती है अगस्त या फिर सितंबर के अंदर, उससे पहले वैकेंसी आने की संभावना तो कोई है ही नहीं, कोई चांस ही नहीं बनता है। इस नोटिस के बिहाफ में अगर हम लोग देखें तो वैकेंसी अब आने वाली नहीं है। फिलहाल अभी आपको कोई वैकेंसी नहीं दिखेगी, आपको वैकेंसी दिखेगी अगस्त या फिर सितंबर के बाद। यहाँ पर उन्होंने बोला है कि तीस छः तक इनको रिपोर्ट सबमिट करनी है, कितनी वैकेंसी है उनको चेक करना है अपनी, और वेटिंग क्लियर होने के बाद ही जो भी वैकेंसी बच जाती है उन सभी वैकेंसी को वापस से न्यू वैकेंसी निकाली जाएगी और वो निकाली जाएगी आपकी अगस्त या सितंबर के बाद। ठीक है, 2023 की बात कर रहा हूँ दोस्तों। आगे देखिए क्या लिखा गया है, has been examined and it has been decided that all zonal railways, ठीक है, should work out a total vacancy position in the respect of each of the category of the post mention in the three C N. तो यहाँ पर थ्री सी एन का मतलब मैंने आपको पहले बताया था, A L P, technician, J E और पैरामेडिकल की बात हो रही है अप टू thirty six two thousand twenty three. तो उन्होंने बोला है सारे वैकेंसी अपने अच्छे से रिव्यू कीजिए, आपकी वैकेंसी खाली है, ठीक है, जितनी खाली है उन्हें भरिए, वेटिंग लिस्ट को क्लियर कीजिए। वेटिंग लिस्ट पूरी कंप्लीट होने के बाद जो वैकेंसी आपके पास बच जाती है उसकी रिपोर्ट सबमिट कीजिए। कब तक? तीस छः दो हज़ार तेईस तक आपको रिपोर्ट सबमिट करनी है। आगे देखिए क्या लिखा गया, send their requirement as per the enclosed format for additional vacancy positively by उन्नीस बारह दो हज़ार बाईस to enable board for a considering such request in holistic manner and the proposal should have the approval of general manager. तो यहाँ पर दोस्तों बोला गया है कि एक फॉर्मेट दिया जाएगा आपको, ठीक है, उस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग आपको अपना पूरा डेटा फिल करना है, हर जोनल डिपार्टमेंट को भरना है, जितने भी रेलवे के डिपार्टमेंट हैं, ठीक है, जितने भी जोन हैं, तो उन सारे जोनों को एक फॉर्मेट दिया जाएगा। उन फॉर्मेट में आपको उसी फॉर्मेट के अकॉर्डिंग आपको तीनों वैकेंसी का डिटेल भरना है और उसे भेजना है आपके डीएम जो आपके जनरल मैनेजर होते हैं उनके पास भेजना है। ठीक है दोस्तों, जैसा कि आप सभी देख रहे हो यहाँ पर कि लास्ट डेट तीस छः दो हज़ार तेईस बताई गई है, तो इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो हम लोग सोच रहे थे कि जो वैकेंसी है जनवरी से लेकर मार्च के बीच में आ जाएगा, बट दोस्तों यहाँ पर वैकेंसी अब नहीं देखने को मिलेगी आपको, खासकर एएलपी कैटेगरी के अंदर, टेक्नीशियन के अंदर, जेई के अंदर या फिर पैरामेडिकल के अंदर। यहाँ पर तीन जो सीएन दिए गए थे पहले, उसके अंदर तो वैकेंसी अब आपको को नहीं मिलने वाली है। ठीक है, अब जो भी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी अब वो अगस्त के बाद ही मिलेगी, उससे पहले तो कोई भी संभावना नहीं बन रही है। आगे बात कर लेते हैं इन्होंने कौन से फॉर्मेट की बात की गई है, ऐसा कौन सा फॉर्मेट है जिसमें इनको सबमिट करना है। तो नीचे जैसे जाएंगे नोटिफिकेशन के नीचे ये फॉर्मेट दिया गया है, इसी फॉर्मेट में इनको सारी वैकेंसी बतानी है। ठीक है, यहाँ पर देखिए साफ बोला गया कि तीस छः दो हज़ार तेईस तक आपके पास कितनी वैकेंसी बच रही है सारी वेटिंग क्लियर करने के बाद। सबसे पहले आप लोगों को वेटिंग क्लियर करनी है। वेटिंग क्लियर करने के बाद जो भी आपके पास वैकेंसी बच जाती है उसको रिव्यू कीजिए और आपके पास कितनी वैकेंसी बची है इस फॉर्मेट में आपको सबमिट करना है डेटा। मेन बात है दोस्तों, यहाँ पर जो बच्चे वेटिंग में हैं उनके लिए तो काफ़ी अच्छी खुशखबरी है क्योंकि उनका वेटिंग क्लियर होने वाला है इस बार। ठीक है, उनका वेटिंग क्लियर होने वाला है। बट जिनको न्यू वैकेंसी का इंतजार था ना दोस्तों, उनके हाथों में दोस्तों निराशा ही लगी है, क्योंकि नई वैकेंसी अभी नहीं आने वाली है। काफ़ी लोग इंतजार करते हैं कि नई वैकेंसी आएगी और हम लोग इस बार हमारा नहीं हुआ तो इस बार तो पक्का हो ही जाएगा, नई वैकेंसी आ जाएगी तो टाइमली आ जाएगी तो वैकेंसी, बट टाइमली आपको वैकेंसी देखने को नहीं मिलने वाली है। जो वैकेंसी आपको मिलेगी देखने को वो मिलेगी आपको अगस्त, सितंबर या अक्टूबर के बीच में। इससे पहले कोई वैकेंसी आने की संभावना ना के बराबर है। फिलहाल दोस्तों जो लेटर के अंदर इंपॉर्टेंट था वो हमने डिस्कस कर लिया है। फिर भी अगर आपको इस लेटर से रिगार्डिंग कोई भी डाउट होता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और ये जो दोस्तों लेटर जो है मैं टेलीग्राम वाले ग्रुप में डाल दूँगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लेना। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।